दोस्तों 2023 खत्म होने को है। आज है तारीख कितनी है भाई? 28 तारीख है। आज 28 तारीख है, दो से तीन दिनों में 2023 खत्म हो जाएगा। और दोस्तों pi Network ने बोला था कि हम लोग जो है अपना V2 का ओपन mainnet का V2 version जो है दिसंबर के लास्ट में ला सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे आज से पहले कोई update नहीं थी हमारे पास mainnet को लेकर, ओपन mainnet को लेकर। बहुत सारे यूट्यूबर बड़े बड़े तो कुछ भी बना दिए, लेकिन दोस्तों मैंने कोई बस ऐसे वीडियो नहीं बनाया। आज एक update आया है ओपन mainnet को लेकर, तब जाकर के मैं इस वीडियो को बना रहा हूं। आप लोग अगर अपना होम स्क्रीन, अपना माइनिंग ऐप खोलेंगे तो आप लोगों को यह फोटो देखने को मिल रहा होगा। फोटो क्या है, एक होम स्क्रीन पे जहां पे लिखा हुआ है कि आपका pi Network का update आया है 2024 का गोल जो ओपन mainnet का है, ठीक है। ओपन mainnet से रिलेटेड पूरा इंफॉर्मेशन है। क्या इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट तरीके से बताऊंगा, बहुत लंबा चौड़ा लेख लिख के आया हुआ है, लेकिन आपको लेख पढ़ने की जरूरत पड़ जाए तो मेरा रहने का क्या ही मतलब, मेरे वीडियो बनाने का क्या ही मतलब। मैं शॉर्ट तरीके में बता रहा हूं दोस्तों कि ओपन mainnet में हमारा क्या हुआ है, यानी कि ओपन mainnet launching का यह न्यू update है। पूरा इस वीडियो में मैं आपको कवर करके दिखाने वाला हूं। अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरी बार आए हैं तो लाइक करिए, कमेंट करिए। अब दोस्तों 2024 का बुल रन भी चल रहा है, बहुत सारे माइनिंग ऐप हैं जो launching की तरफ बढ़ रहे हैं, बहुत सारे ऐसे ड्रॉप हैं जो अच्छे खासे प्रॉफिट आपको दे सकते हैं, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ माइनिंग ऐप दिया हुआ है जो बहुत ही अच्छे तरीके से मैं एकदम बोलते हैं ना उसको, उसकी छटैया करके रखा हुआ हूं। तो तीन चार ऐप हैं जो आपको प्रॉफिट देंगे 2024 में हजार से पांच हजार छह हजार डॉलर तक। बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, लोगों को जोड़ना पड़ेगा। भाई आप लोगों को नहीं जोड़ेंगे, फ्री की चीजें हैं, थोड़ा सा समय तो देना पड़ेगा। अगर आप समय देंगे तो अगले साल आप चार से पांच लाख, एक लाख, दो लाख आराम से उसमें अर्निंग कर सकते हैं। बस थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, क्वाइन आपको कलेक्ट करना पड़ेगा। लिटरली सब जितना भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाला हूं, 2024 में लॉन्च होंगे, कुछ तो अप्रैल में ही होंगे। तो आप लोग जाकर के सीरियल से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो ज्वाइन हो जाइए, माइनिंग करिए, चैनल को सब्सक्राइब रखिए और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना मत भूलिएगा भाई, उसका वैल्यू आपको एक दिन पता चलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सारी चीजें आप लोग कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार का एक पोस्टर बना हुआ है एंड यहाँ पे जो है एक मैं स्क्रीनशॉट निकाल के लगाया हूँ, यह पुराना वाला है। मैंने पुराने वाले का क्यों लगाया, क्योंकि दोस्तों इसकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। बाकी पूरा अच्छे से update आया हुआ है। तो दोस्तों उससे पहले यहाँ पे मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, दोनों टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग जुड़ जाइएगा। जैसा कि मैंने बोला कि भाई इसका एक दिन आप लोगों की वैल्यू पता चलेगी, तो भाई एक दिन ऐसा आएगा सिचुएशन के अनुसार ना कुछ ऐसी चीज आपको मिल जाएगी कि आप कहेंगे भाई कि मैं अच्छा किया जुड़ के। अब यहाँ पे देखिए पूरा इनका होम स्क्रीन तो ये रही, यहाँ से मैंने इसको ओपन किया हुआ है। यहाँ पे देखेंगे तो आपको एक लंबा चौड़ा यहाँ पे लेख लिखा हुआ नजर आ रहा है, Pi network announcement open network plan, यानी कि ओपन mainnet को लेकर के प्लान का अनाउंसमेंट है। We are pleased to announce that we open network period of mainnet 2024 if the following three condition are met. अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे जैसा कि इन लोगों ने कहा था कि भाई हम लोग दिसंबर वगैरह में V2 का रोड मैप ला देंगे, ठीक है। एक तरीके से सोर्स निकल के आया हुआ था रोड मैप का V two version open mainnet का। फर्स्ट वाला तो आ गया जिसमें बकचोदी की गई थी, सेकंड वाला अभी आना था भाई, फाइनल अभी नहीं है। अगर जब तक ओपन mainnet का फाइनल नेटवर्क नहीं आएगा कोई मतलब नहीं निकलेगा, ठीक है, मतलब नहीं निकलेगा, हम लोग उसका कुछ नहीं कर पाएंगे, बस एक दूसरे को सेल कर पाएंगे, बाई कर पाएंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग भी स्कैम में फंस जा रहे हैं, अपनी पाई को बेच रहे हैं तो भाई वो लेके पाई बैठ जा रहे हैं। ऐसा आपको गलती नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी pi coin सेल हो तो डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया हूं, सेफली आप डिस्क्रिप्शन वाला नंबर ही यूज करिएगा व्हाट्सएप पे, वहां पे आप जो है सेफली सेल कर सकते हैं, ठीक है, कोई उसमें स्कैम नहीं होगा। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये लोग फिर से कंडीशन रख दिए हैं कि भाई हम लोग ओपन mainnet 2024 में ला सकते हैं, ला सकते हैं, वह भी जो है कुछ चीजें मैटर करेंगी तब, यानी कि तीन इनका जो है आ, रखा हुआ है इन लोगों ने चैलेंज अपना एक कह सकते हैं क्राइटेरिया है कि भाई ये तीनों क्राइटेरिया फॉलो होगी तभी जाकर के जो हम लोग इसकी जो है मतलब ओपन mainnet लाएंगे, फाइनल mainnet लाएंगे। अब देखिए बहुत सारे लोग होंगे पॉजिटिव नजरिए से देखेंगे, बहुत सारे लोग नेगेटिव नजरिए से देखेंगे। अब देखिए दोनों नजरिए से देखना सही है भाई, क्योंकि बहुत समय हो गया 2019 से, मतलब 4 से 5 साल लगभग हो गया माइनिंग करते हुए, कुछ मिल नहीं रहा है, एक तरीके से कहेंगे कि कुछ नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों यहाँ पे वैल्यूएशन क्रिएट हो रही है pi network की, अगर पॉजिटिव नजरिए से देखें तो यहाँ पे एक थॉट ऑफ क्लियरिटी भी आ गया है कि ये लोग करना क्या चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको, आपको पता चल जाएगा कि ओपन mainnet लाने का इनका नजरिया क्या है, मतलब किन चीजों को ये लोग फॉलो करना चाहते हैं। अगर ये सब सारी चीजें रही तो भाई मजा आएगा, ओपन mainnet आएगा तो अच्छी चीजें यहाँ पे होगी और अच्छी खासी इसकी हमें प्राइस देखने को भी मिल सकती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे इन लोगों ने कुछ लिखा हुआ है बाकायदे। अब इसके बाद तीन चीज है, मैं साठ तरीके में बता दूंगा ताकि आप लोगों का भी समय बर्बाद ना हो और अच्छे तरीके से आप लोग समझ जाएं। अब देखिए यहाँ पे finish any open network preparation work is technology project business and legal following the consistent strategy of Pi network. अब देखिए कोई भी प्रोजेक्ट रहेगा भाई उसका कम्युनिटी पे ध्यान देगा, नेटवर्क पे ध्यान देगा, टेक्नोलॉजी पे, प्रोडक्ट पे, बिजनेस पे, लीगल चीजों पे, तो ये लोग भी अपना दे रहे हैं। अगर ये सब सारी चीजें इनका चला तो ये लोग जो है मतलब फर्स्ट वाली क्राइटेरिया को फॉलो कर जाएंगे। और यहाँ पे इन लोगों ने जो है we to road map को मेंशन किया हुआ है, इसका मतलब कि यहाँ पे जो चीजें we to में थी उस चीजों को यहाँ पे लिखा गया है कि इन लोगों का केवाईसी का जो इकोसिस्टम है वो प्रोग्रेस करेगा। और बहुत सारा वेरियस मैटर करता है कि इनक्लोज नेटवर्क पीरियड पे जो चीजें हुई हैं उसको देखेंगे, और कुछ अगर खराब गतिविधियां हुई हैं जैसे कि कोई अदर एक्सचेंज उसमें अटैच कर दिया गया है, आ, मतलब कि एक तरीके से कहेंगे कि स्कैम तरीके से, तो उन सब चीजों को हटाएंगे और अपना वॉलेट सिक्योर रखेंगे। ये सब सारी चीजें होंगी तो इनका फर्स्ट वाला जो है क्राइटेरिया फॉलो होगा, जैसा कि टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट की भी बात कही गई थी।
अब दूसरे पे आते हैं, दूसरा काफी इंपॉर्टेंट है, achieve the following goal in network KYC migration and utility creation. अब यहाँ पे कहा गया है कि भाई माइग्रेशन और केवाईसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रखी जाएगी, जो दो हज़ार इक्कीस, 2021 के दिसंबर के व्हाइट पेपर में इन लोगों ने मेंशन किया हुआ था। माइलस्टोन काफी अच्छा खासा है, इनक्लोज नेटवर्क गोल पे लोग ध्यान देंगे। और यहाँ पे देखिए, अब पहली चीज आप लोग एक, बहुत सारे लोगों के अंदर डाउट होगा, खुद मेरे अंदर भी क्लियरिटी नहीं थी, कुछ दिन पहले पता चला था कि केवल 5 मिलियन लोगों की केवाईसी हुई है, बट जैसा कि मैं एक वीडियो में बोल चुका हूं कि भाई अब लोगों के पास केवाईसी आ रही है, ठीक है, तो मतलब केवाईसी में तेजी हुआ है। तो अब यहाँ पे एक क्लियरिटी निकल चुकी है कि 15 million people have passed KYC including fully and tentatively KYC, मतलब कि कुल मिलाकर के 15 मिलियन लोग लगभग केवाईसी को पास कर चुके हैं, 15 मिलियन, ठीक है। तो अच्छा चीज है कि 15 मिलियन लोग केवाईसी को पास कर चुके हैं। अगर ये लोग केवाईसी को तेजी से देंगे तो मैं कह सकता हूं कि 2024 में ऑलमोस्ट सभी लोगों की केवाईसी पास हो जाएगी जो लोग योग्य रहेंगे। बस ये लोग केवाईसी दें तब, अगर केवाईसी नहीं देंगे तो कैसे होगा, जिसमें 10 मिलियन लोगों ने अपना कॉइन को माइग्रेट करके अपने वॉलेट में रख लिया है। माइग्रेट करना ही इंपॉर्टेंट है, अवेलेबल आपके वॉलेट में नहीं दिखाएगा तब तक कोई वो नहीं होगा। और एक चीज और यहाँ पे मैं बता देना चाहूंगा, जो लोग अपना पाई का वॉलेट भूल गए, भाई पाई आप भूल जाओ, आपको पाई नहीं मिलेगी, आपका जो अवेलेबल पाई है वो मिलेगा ही नहीं। आप लोग अगर देखो कहीं हो तो उसको ओपन कर लो, अगर नहीं हो तो जा करके न्यू अकाउंट क्रिएट कर लो, मतलब new wallet, new wallet create कर लोगे तो जो बचा हुआ है वो जाएगा वहां पे, नहीं तो ये भी जाता रहेगा, फिर आप खोलने जाओगे तो मिलेगा नहीं। तो आप लोग पाई का वैलेट अपना देखो किधर है, इस, अ, मतलब फास्ट प्रेस, अगर नहीं मिल रहा है तो आप न्यू कर लो, ये सही रहेगा, ठीक है। इस पे एक वीडियो बना दूंगा, बाकी आप लोग थोड़ा सा और रिसर्च करके, क्योंकि ये सब सारी चीजें बहुत सेंसिटिव है तो ध्यान से करें, कोई गलती ना करें, ठीक है। अब इसमें यही सब दिया हुआ है कि इतने लोगों ने पास किया, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं कि 8 मिलियन पायनियर जो है एकदम सक्सेसफुली वेरिएबल है और 3.9 मिलियन माइग्रेटेड है, 40 रियल पाई, मतलब एक तरीके से एग्जांपल देकर के इन लोगों ने समझाया हुआ है, 100 पाई में 40 पाई, अ, जो भी है सक्सेस है, माइग्रेटेड है। फिर इसके बाद कंडीशन मैटर करता है, अ, इनका गोल है कि भाई हम लोग जो है मोबाइलाइज करें, मोबाइलाइज मतलब मोबाइल से ही सारा काम हो, और join, re engage, apply, validate and pass in the KYC progress and complete their mainnet checklist to migration. अब सारी चीजें देखो यहाँ पे होगा, मतलब जिन लोगों का कोई दिक्कत फंसा हुआ है उन सब चीजों पे हो सकता है कि ये लोग यहाँ पे देखिए mentorship support of core team, ये सब सारी चीजें ये लोग करें, नई नई चीजें लाएं, मतलब कि एक तरीके से कह सकते हैं कि जिनका भी बहुत सारा प्रॉब्लम है, चेकलिस्ट रुका हुआ है 8वें नंबर पे जाकर के वहीं स्टॉप है, तो उन सब सारी चीजों को भी देखा जाएगा। इसके बाद है the absence of an unfavourable external environment which success of open network. अब देखिए मैं कई वीडियो में यह बात बोल चुका हूं भाई, ये बात मैं बोल चुका हूं क्योंकि ये बेसिक चीज है कि भाई गवर्नमेंट और पूरा एनवायरनमेंट मैटर करेगा ही करेगा, क्योंकि pi network जो है दोस्तों पूरा डिजिटल करेंसी बनने के लिए तैयार है। मतलब कि एकदम डिजिटली ग्लोबल वर्ल्ड वाइड काम करूं एक रुपए की तरह, एक तो मतलब एक डिजिटल करेंसी फिएट करेंसी की तरह। बट यहाँ पे गवर्नमेंट मैटर करेगा, एनवायरनमेंट मैटर करेगा, कल्चर मैटर करेगा, डिपेंड करता है कि भाई आप लोग लेते हैं, एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं, सारी चीजें मैटर करेगी। कि जैसे आप लोग माइनिंग करते हैं, आप लोग इसके बारे में जानते हैं, जो नहीं जानता है वो क्यों लेगा, क्या करेगा, इस प्रकार से इन सब सारी चीजें मैटर करती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि world event affect currency and Pi is no different, मतलब कि ठीक हुआ, मतलब पाई का फेस्ट हुआ, अच्छा हुआ। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो है चैलेंज आएंगे। यहाँ पे नीचे मैंने पूरा पढ़ा तो अनसर्टेन, पेंडेमिक, वार, ये सब सारी चीजें लिखा गया है। थ्री कंडीशन हेल्प डिटरमाइन, ये सब पूरा मैंने पढ़ा हुआ है। तो जो मैंने साठ में आप लोगों को बता दिया उसका वही मतलब है कि बहुत सारी चीजें यहाँ पे मैटर करेगी। All in all the decision open network launch and timing will be made to best serve Pi vision. पे ये भी लिखा गया था कि ये लोग अपना डिसेंट्रलाइज एफर्ट्स तो बहुत अच्छे तरीके से डाल रहे हैं और 2024 में टाइमिंग भी मैटर करेगी कि उस समय क्या हो रहा है, ठीक है। तो मतलब पूरा सिचुएशन क्या है, ग्लोबली सिचुएशन क्या है। तो इस समय तो भाई यहाँ पे लिखा, मतलब ये लोग भाई वर्ल्ड वार जब ये सब सारी चीजें इन लोगों ने लिख दिया तो इसका मतलब यही है कि बहुत सारी चीजों को ये लोग देख रहे थे, जो कि अभी यहाँ पे हालात इनके अनुसार सही नहीं है, ठीक है भाई। ये टाइमिंग का होता है ना कि अगर आप टाइमिंग से कुछ काम कर रहे हैं तो आपका बड़ा अच्छे तरीके से काम होता है। इसके बीच यहाँ पे लिखा हुआ है कि is there a guarantee that open network will be launch in 2024। अब देखिए सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे पूछा गया है क्वेश्चन भी इन लोगों ने ही किया है, खुद लिखा हुआ है कि भाई क्या कोई गारंटी है कि 2024 में हमारा ओपन mainnet launch हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, कोई गारंटी नहीं है कि लॉन्च होगा। अगर ये सब फैक्टर जिन जो इन लोगों ने तीन कंडीशन रखा हुआ था यह होगा तो जाकर के जो है ये लोग launching करेंगे, नहीं तो थोड़ा सा डिले हो जाएगा। बट मुझे पूरी उम्मीद है कि 2024 में दोस्तों जो है pi network, हमारा pi network का ओपन mainnet launch हो जाएगा, क्योंकि तब तक ये लोग चीजें कर लेंगे। केवाईसी भी तेजी से करना है। और सुनिए, जो भी अभी देखिए बहुत ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो शॉर्ट टाइम में आकर के प्रॉफिट देके चले गए। एवाइब है, COREDAO है, COREDAO पे तो खुद कोई एक्स चल रहा है, तो जाकर के डिस्क्रिप्शन में ice mining, don't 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 skip that, उसको जाकर के आप लोग माइनिंग करिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। तो ये सब शॉर्ट टाइम में आपको प्रॉफिट दे जाएंगे, साल डेढ़ साल के अंदर में ही सब प्रॉफिट देके चला जाएगा। तो इन सबको जाकर के आप लोग माइनिंग करो और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाओ। कहने का मतलब है दोस्तों कि अभी हमारा जो ओपन mainnet नहीं रिलीज हुआ है और सारे इसका बहुत सारा भी बचा हुआ हिस्सा तो अगली वीडियो में आप लोगों के लिए मैं लेके आऊंगा। तब तक बेल आइकन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए।